यह एक करना चालू करो, आपकी तरक्की बहुत जल्दी हो जाएगी। चलो आइए इसके बारे में आज बातचीत करते हैं। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। Maharashtra में मुंबई और Akola यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ। हमारे बीच में काफी सारे लोग रहते हैं, उनको बहुत ज्ञान है, ज्ञानी है, उनका बहुत तजुर्बा है और वो हमको बहुत सारा बता सकते हैं। यह हमारा नॉलेज बढ़ाने के लिए वर्कशॉप्स है, कॉन्फ्रेंसेस है, कई सारी किताबें है, यूट्यूब है कि जिसके ऊपर आपको काफी सारा ज्ञान, गूगल है, काफी सारा ज्ञान मिल सकता है। और हम हमारा ज्ञान बढ़ा के हमारा लाइफ जो है वो उसमें बहुत तरक्की हम कर सकते हैं। मगर कुछ लोग ऐसे ज्यादा होशियार रहते हैं और वो कैसे रहते हैं, वो बोलते हैं कि I know everything, मतलब मुझे सब कुछ मालूम है। तो जो I know everything वाला जो एटीट्यूड है वो बहुत बड़ा अवरोध करने वाला, प्रतिबंध करने वाला या बैरियर है, है ना, जो बीच में आ रहा है और वो आपको तरक्की नहीं करने देगा। क्योंकि जब आप बोलते हैं कि मुझे सब कुछ मालूम, मुझे मत सिखाओ, तो फिर आप कहीं से सीख नहीं रहे। आपके आजू बाजू में इतने सारे लोग हैं कि जो आप जो काम कर रहे हैं उसमें एक्सपर्ट है, वो ज्ञान देने को तैयार है। फिर आपका खुद का डेवलपमेंट हो, जो आप काम कर रहे, बिजनेस कर रहे उसमें हो, समझे आपके हेल्थ के बारे में कुछ भी आपको मतलब कुछ भी लोग आपको सपोर्ट कर सकते हैं, बोल सकते हैं, उनको वो ज्ञानी है। आप किताबें पढ़ सकते हैं, मगर नहीं, टीवी में आता है कुछ ना कुछ, अच्छी अच्छी मालिकाएं सीरीज आती है, वो है, मतलब उनको नॉलेज काफी जगह से मिल सकता है। मगर हम क्या बोलते हैं, मुझे सब कुछ मालूम है, I know everything. तो I know everything ये बहुत बड़ा निगेटिव एटीट्यूड है और ये आपको प्रतिबंध करता है तरक्की के लिए। क्या होता है कि सचिन तेंदुलकर ने हमको यही बोला, सभी को ये बोला, मतलब हमको क्या, सभी को ये बोला कि भाई I am arriving, I am arriving मतलब मैं आ रहा हूं, आ रहा हूं मतलब मैं सीख रहा हूं। और उसका कंटेम्पररी विनोद कांबली वो कहां था, I am arrived, मैं पहुंच गया हूं। ये आई अराइव्ड, मैं पहुंच गया हूं, ये बहुत घातक मेंटेलिटी है, ये एटीट्यूड बहुत घातक है। आई अराइव्ड मतलब मुझे सब कुछ आता है, मुझे मत सिखाओ, मुझे सब कुछ मालूम है। वहां क्या है, वहां मेंटल ब्लॉक्स हमारे तैयार कर देते हैं, हम कुछ अंदर जाने देते नहीं है, नया कुछ पाना है उसके मतलब आ सकता है इजीली, वो भी हम लेंगे नहीं, नया कुछ पाएंगे भी नहीं, और जो ज्ञान है उसका भी इस्तेमाल नहीं करेंगे और हमको सब कुछ मालूम है ऐसा बोलेंगे। काफी सारे मोटिवेशनल प्रोग्राम्स हैं, मैं किसी को बोला कि आप ये प्रोग्राम कर लो, या ये कोर्स कर लो, बहुत अच्छा कोर्स है, आपका डेवलपमेंट हो जाएगा ना। क्या सिखाने वाले मुझे सब कुछ मालूम है, हाँ, उसमें क्या बताने वाले मुझे सब कुछ मालूम है। तो ऐसे जो लोग हैं वो अपनी तरक्की नहीं कर सकते। यदि आपको ये प्रॉब्लम है कि मुझे सब कुछ मालूम है, आज से ही छोड़ दो। आपको मालूम भी होगा, सब कुछ मालूम है समझो, मगर आप कभी किससे कुछ सीखते हो, सुनते हो, तभी कुछ ना कुछ तो आपको मिलेगा ही नया। ऐसा बोला जाता है कि गोबर जो है वो जमीन पे गिरा तो थोड़ी मिट्टी लेके उठाएगा, मतलब गोबर गिरने के बाद में कुछ ना कुछ मिट्टी उसको लगी जाती है। यदि मुझे सब कुछ मालूम है, अगर मैं कहीं ना कहीं जाके बैठूं, पार्टिसिपेट करूं, जो भी वक्ता कुछ बता रहा है, जो भी कोर्स मैं कर रहा हूं, या जो भी कोई सामने स्टेज पे आदमी बोल रहा है, या जो भी किताब है, मुझे कुछ ना कुछ उसमें से मिलने वाला है ही। कुछ ना कुछ तो मिलेगा, पाँच दस टक्का मेरा ज्ञान बढ़ेगा, मेरा ज्ञान बढ़ेगा, मैं इस्तेमाल करूंगा ज्ञान तो मैं आगे बढ़ूंगा। तो आज से आपको आपके तरीक तरक्की के बीच में आने वाला सबसे बड़ा जो अवरोध है, प्रतिबंध जो है, प्रतिरोध करने वाला जो है, बैरियर जो है, वो आपको दूर करना है कि मुझे सब कुछ मालूम है, I know everything. तो ये सबसे बड़ा घातक एटीट्यूड है। आज उससे बाजू करो, आपको आदत होंगी, बोलने की आदत ऐसी होगी, नहीं मुझे सब कुछ आता है, मुझे सब कुछ मालूम है, तो ये बाजू में छोड़ दो। हरदम अपने कान और अपनी आंखें खुली रखो, क्योंकि ढक्कन यदि है तो ढक्कन यदि है तो वो डिब्बे में अंदर कुछ जाएगा नहीं। अंदर जाने के लिए ढक्कन खोलना पड़ेगा, ओपन माइंड रखना पड़ेगा, क्योंकि पैराशूट तभी काम करता है जब वो ओपन है। अपना भी दिमाग का ढक्कन खोल के रखना पड़ेगा। जो भी चीजें आ रही उसको आने दो, जो आपको अच्छा लगता है उसको अप्लाई करो, जो नहीं अच्छा लगता उसको बाजू में रख दो। मैं हरदम बोलता हूँ कि आप कभी रेडीमेड शॉप में जाते हैं, आपको कोट खरीदने का है, आप क्या करते हो, आपको जो कोट अच्छा लगा वो पहन के देखते हो, पहनने के बाद में यदि फिटिंग अच्छी है तो उसको सिलेक्ट करते हैं, नहीं तो बाजू में निकाल के रख देते, उसमें है क्या प्रॉब्लम, ट्राई करने में क्या प्रॉब्लम है। तो ऐसा ये एटीट्यूड जो है, मुझे सब कुछ मालूम है, तो ये बाजू रखो, नया नया सीखो, आपको अच्छा लगा तो कंटिन्यू करो, नहीं लगा तो बाजू में रखो। ये आप करेंगे तो जरूर आपकी तरक्की होगी और आपको कोई रोक नहीं पाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो। Thank you very much.